हेलो गाइस, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा प्रॉपर्टीज़ ऑफ मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन। ये प्रॉपर्टीज़ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, तो आपको इन प्रॉपर्टीज़ को याद रखना है। तो फर्स्ट प्रॉपर्टी है कम्यूटेटिव लॉ। इसका मतलब है A B is equal to B A, but A B is not equal to B A. तो इसका मतलब है अपन ए बी को मल्टीप्लिकेशन करें और बी ए को मल्टीप्लिकेशन करें तो इन दोनों का आंसर अलग अलग आता है, इसलिए ये दोनों नॉट इक्वल होते हैं। उसके बाद एसोसिएटिव लॉ, इसका मतलब है ए बी का मल्टीप्लिकेशन करें, उसके बाद सी में मल्टीप्लिकेशन करें, इज इक्वल टू ए का मल्टीप्लिकेशन करें और बी सी का मल्टीप्लिकेशन करें, तो इन दोनों का आंसर सेम आता है। इसका मतलब है अपन पहले इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन करें या इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन करें, आंसर सेम ही आता है। तो ये होता है एसोसिएटिव लॉ। उसके बाद है डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। तो ये होता है ए बी प्लस सी को अपन लिख सकते हैं A B plus A C, या तो एक और रहता है A plus B into C को अपन लिख सकते हैं A C plus B C. तो मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को फॉलो करती है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ है, इन प्रॉपर्टीज़ को आपको याद रखना है। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप और भी ऐसे वीडियोस देख सकें।